वजन घटाने के लिए रनिंग फायदेमंद है या Walking? क्या कहता है साइंस? भागदौड़ भरी जिंदगी के बीच फिट और हेल्दी रहना चैलेंजिंग है, पर कंफ्यूज हैं कि वजन कम करने के लिए रनिंग करनी चाहिए या Walking, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। तो चलिए शुरू करते हैं, पर उसके पहले बस एक ही रिक्वेस्ट है, ऐसी ही सिंपल और इजी weight loss tips के लिए हमारे यूजफुल और informative channel health and joy को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपसे एक भी वीडियो मिस ना हो। सबसे पहले जानते हैं कि ये Walking और रनिंग है क्या, साथ ही इससे क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं। तो मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी के मुताबिक वो स्थिति जिसमें आपका एक पैर हर स्टेप्स में जमीन से ऊपर उठ जाए और एक पैर जमीन पर ही रहता है, वही है रनिंग। आसान शब्दों में कहें तो जब तेज तेज चलते हैं, आपकी चलने की स्पीड 9 किलोमीटर प्रति घंटा या उससे अधिक हो जाती है तो उसे रनिंग कहते हैं। इंसानों ने लगभग 4 से 6 मिलियन ईयर्स पहले चलना और दौड़ना शुरू किया था। अब Walking क्या है? तो ये भी एक कार्डियो एक्सरसाइज है। इसे लो इंटेंसिटी एक्सरसाइज के अंदर रखा जाता है। एक्सपर्ट के मुताबिक हर दिन सिर्फ 30 मिनट वॉक करने से हार्ट की फिटनेस बढ़ाने के साथ ही हड्डियों को भी मजबूत कर सकते हैं। साथ ही शरीर की एक्स्ट्रा चर्बी कम करने और मांसपेशियों की शक्ति बढ़ाने के भी ये काम आती है। इसके अलावा किसी भी प्रकार की heart disease, type 2 diabetes, osteoporosis और कैंसर जैसी समस्या के खतरे को कम करना हो तो भी डॉक्टर्स पैदल चलने की सलाह देते हैं। 2007 की स्टडी के मुताबिक एवरी वीक लगभग 75 मिनट वॉक करने से पार्टिसिपेंट्स का फिटनेस लेवल कई गुना बढ़ जाता है। और 2011 की रिसर्च के मुताबिक उम्र के अनुसार हर साल पैदल चलने की गति थोड़ी कम हो जाती है, जो कि उम्र, लिंग और ऊंचाई पर भी निर्भर करती है। अब चलिए जानते हैं इनमें से बेस्ट कौन सा है, या यूँ कहें कि आपके लक्ष्यों तक पहुँचने के लिए आपको इनमें से कौन सा चुनना है। तो दोस्तों 2013 में नेशनल रनर्स और वॉकर्स के ऊपर एक हेल्थ स्टडी की गई थी, जिसमें लगभग 50,000 लोगों के वेट डिफरेंसेस और एक्सरसाइज लेवल की तुलना की गई, जिससे ये सामने आया कि लगभग सभी लोगों का वजन कम हुआ था। पुरुषों को रनिंग करने से ज्यादा फायदा हुआ था और महिलाओं के लिए सिर्फ शुरुआत में फायदेमंद थी। इसके बाद देखा गया कि पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए चलने से जो वजन कम हुआ वो दौड़ने से लगभग आधा था, लेकिन कुछ मामलों में वॉक करना उतना ही प्रभावी था जितना कि रनिंग। अरे अरे कंफ्यूज मत होइए, आगे की जानकारी पर गौर कीजिए। आप यदि कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं और शुरुआत करना चाहते हैं तो Walking से अच्छा कुछ भी नहीं। हालाँकि Walking करने से दौड़ने के मुकाबले कम कैलोरी बर्न होगी। अगर आपका ऑब्जेक्टिव वजन कम करना नहीं बल्कि स्वस्थ वजन बनाए रखना है तो रोजाना सिर्फ 30 मिनट टहलना ही काफी है। 72 किलो वजन वाला व्यक्ति 8 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़कर 600 कैलोरी बर्न कर सकता है, जबकि वही व्यक्ति 3 किलोमीटर सामान्य गति से पैदल चलकर 133 कैलोरी बर्न कर सकता है। यानी अगर आप चलने की स्पीड को बढ़ाएँगे तो कैलोरी ज्यादा बर्न होगी। आपके कॉन्सेप्ट को थोड़ा और क्लियर करने के लिए चलिए एक दूसरी स्टडी भी शेयर करते हैं, जो मेडिसिन और साइंस नाम के एक जर्नल में पब्लिश हुई थी। उन लोगों ने करीब 6 साल तक एक सर्वे किया, जिसमें रनिंग करने वाले 30,000 और Walking करने वाले 15,000 लोगों से बातचीत करके डेटा इकट्ठा किया गया था।
इस दौरान ये जानने की कोशिश की गई कि इन दोनों में से किस ग्रुप ने ज़्यादा वज़न घटाया और किसने इसे लंबे समय तक बरकरार रखा। आपको जान के हैरानी होगी कि Walking और रनिंग दोनों ही ग्रुप के लोगों ने हर सप्ताह बराबर कैलोरी बर्न की। हालाँकि रनिंग करने वाले ग्रुप के लोग ऐसे थे जो अपने वेट को कंट्रोल करने और लंबे समय तक उसे बरकरार रखने में कामयाब हुए। तो अगर आपका मोटिव वज़न कम करना है तो रनिंग कर सकते हैं, लेकिन हम रिकमेंड करेंगे कि शुरुआत के कुछ दिन वॉक ही करें। जब आप फिट हो जाएँगे तो आपको लगेगा कि आप पहले से अधिक इंटेंसिटी वाले वर्कआउट कर सकते हैं। ऐसे में आपको धीरे धीरे अपने सेशंस में कठिन वर्कआउट जैसे दौड़ना, पावर Walking या इंटरवल ट्रेनिंग को जोड़ना सही रहेगा। मजे की बात तो यह है कि हाई इंटेंसिटी वर्कआउट के बाद भी बर्न होती है कैलोरी। ऐसा इसलिए क्योंकि हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज का परिणाम नॉर्मल वर्कआउट की तुलना में ज़्यादा और लंबे समय तक दिखाई देता है। हाई इंटेंसिटी वाली एक्सरसाइज या वर्कआउट के ज़रिए जब आप रेस्टिंग मोड में होते हैं, उस वक्त भी शरीर से कैलोरी बर्न होती रहती है, क्योंकि बहुत कठिन एक्सरसाइज के दौरान आपका मेटाबॉलिक रेट बढ़ जाता है और एक्सरसाइज करने के 14 घंटे बाद तक शरीर में मौजूद कैलोरी बर्न होती रहती है। तो पहले आप पैदल चलने से शुरुआत करें, फिर रनिंग और धीरे धीरे हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज की तरफ़ स्टेप बढ़ाएँ। इसके अलावा सबसे अहम पॉइंट है सेफ्टी। बिगनर्स के लिए हमेशा ही बेस्ट रहा है Walking, क्योंकि इसमें इंजरीज के चांसेस कम होते हैं। ज़्यादा मेहनत ना करने के कारण Walking एक लॉन्ग लास्टिंग एक्सरसाइज साबित हुई है। इसके अलावा नी, हिप जॉइंट्स के लिए भी ज़्यादा सेफ है Walking. इसे अधिक करने से कोई खास नुकसान नहीं होता और 50 से ऊपर के लोग दिल की समस्या या जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द से पीड़ित लोगों के लिए भी एक्सपर्ट्स पैदल चलने की सलाह देते हैं। रनिंग एक हिप इफ़ेक्ट एक्टिविटी है जो आपके शरीर पर बहुत अधिक दबाव डाल सकती है, जिससे आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। लिहाजा ये साबित हो चुका है कि weight loss के लिए Walking से ज़्यादा असरदार रनिंग है। इसके बावजूद अगर आपको Walking ज़्यादा पसंद है तो आपको Walking ही करनी चाहिए, क्योंकि कई स्टडीज़ में ये बात साबित हो चुकी है कि व्यक्ति को जो चीज़ पसंद होती है उसे ही वह नियमित रूप से कर पाता है और अपने आप को स्वस्थ रख सकता है। लिहाजा बिना मन से रनिंग करने की बजाय मन से Walking करें और वज़न घटाएँ। पर वीडियो को एंड करने से पहले हम एक और ऑप्शन की बात कर सकते हैं जो कि रनिंग और Walking इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, जो कि दोनों से जुड़े फायदे प्रदान करता है, और ये है स्लो जॉगिंग। ना आपको तेज भागना है, ना ही सिर्फ पैदल चलकर वजन घटाना है। पैदल चलने के समय ही अगर आप थोड़ा थोड़ा जंप करके स्पीड को बढ़ा के दौड़ने जैसा एक्शन लेंगे तो उसे ही स्लो जॉगिंग कहते हैं। और इसके लिए आपको ज्यादा ऊपर पैर नहीं उठाने, शॉर्ट स्टेप्स लेने हैं, बैक को स्ट्रेट रखकर शोल्डर को रिलैक्स करके नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ करिए स्लो जॉगिंग। बात करें फायदों की तो हिप्स और नीज जॉइंट्स पर तो असर पड़ता ही है, पर वो रनिंग की तुलना में ये सेफ है। ज्यादा पसीने नहीं छूटते, एनर्जी रनिंग के मुकाबले कम लगती है, इस कारण देर तक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप समझ गए कि आपको गोल के मुताबिक क्या करना है, रनिंग या Walking, या another great option is slow jogging. तो देर किस बात की, जल्दी से इनमें से किसी को भी करना शुरू कीजिए और अपने गोल को अचीव करें। और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक इस वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके शेयर जरूर करें और हमारे साथ बने रहना ना भूलें। Thanks for watching.